काफी समय पहले की बात है प्रतापगड नाम का एक राज्य था वहां का राजा बहुत अच्छा था मगर राजा को एक सुख नहीं था वह यह की उसके कोई भी संता नहीं थी और वह चाहता था कि अब वह राज्य के अंदर किसी योग्य बच्चे को गोध ले ताकि वह उसका उत्तराधिकारी बन सके और आगे की बागडोर को सुचारू रूप से चला सके और इसी को देखते हुए राजा ने राज्य में घोशना करवा दी कि सभी बच्चे राजमहल में एकत्रित हो जाए ऐसा ही हुआ राजा ने सभी बच्चों को पौधे लगाने के लिए भिन्न भिन्न प्रकार के बीज दिये और कहा कि अब हम छे महीने बाद मिलेंगे और देखेंगे कि किसका पौधा सबसे अच्छा होगा महीना बीज जाने के बाद भी एक बच्चा ऐसा था जिसके गमले में वह बीज अभी तक नहीं फूटा था लेकिन वह रोज उसकी देखभाल करता था और रोज पौधे को पानी देता था देखते ही देखते तीन महीने बीद गए बच्चा परेशान हो गया तभी उसकी माने कहा कि बेटा धैर्य रखो कुछ बीजो को फलने में ज्यादा वक्त लगता है और वह पौधे को सीचता रहा छे महीने हो गए राजा के पास जाने का समय आ चुका था लेकिन वह डर हुआ था कि सभी बच्चों के गमलों में तो पौधे होंगे और उसका गमला खाली होगा लेकिन वह बच्चा इमानदार था और सारे बच्चे राजमहल में आ चुके थे कुछ बच्चे जोश से भरे हुए थे क्योकि उनके अंदर राज्ज का उतराधिकारी बनने की प्रबल लालसा थी अब राजा ने आदेश दिया सभी बच्चे अपने अपने गमले दिखाने लगे मगर एक बच्चा सहमा हुआ था क्योकि उसका गमला खाली था तभी राजा की नजर उस गमले पर गई उसमें पूछा तुम्हारा गमला तो खाली है तो उसमें कहा लेकिन मैंने इस गमले की छे महिने तक देख भाल की है राजा उसकी इमानदारी से खुश था कि उसका गमला खाली है फिर भी वह हिम्मत करके यहां आतो गया सभी बच्चों के गमले देखने के बाद राजा ने उस बच्चे को सभी के सामने बुलाया बच्चा सहम गया और राजा ने वह गमला सभी को दिखाया सभी बच्चे जोर से हसने लगे राजा ने कहा शान्त हो जाए इतने खुश मत हो ये आप सभी के पास जो पौधे है वो सब बंजर है आप चाहे कितनी भी मेहन्त कर ले उनसे कुछ नहीं निकलेगा लेकिन असली बीज यही था राजा उसकी इमानदारी से बेहत खुश हुआ और उस बच्चे को राज्य का उतराधिकारी बना दिया गया सीख अपने अंदर इमानदारी का होना बहुत जरूरी है अगर हम खुद के साथ इमानदार है तो जीवन के किसी न किसी पड़ाव में सफल हो ही जाएंगे क्योंकि हमारी आउकात हमें ही पता होती है हम खुद को पागल बना कर खुद का ही नुकसान करते हैं